समस्तिपुर में तीन अपराधी गिरफतार फरजी आधार व वोटर कार्ड बना अपराधियों को सिम उपलब्ध कराता था कार्ड भी बरामद समस्तिपुर जिले के पूसा थाना क्षेत्र में फरजी आधार और वोटर कार्ड बना कर फरजी तरीके से बदमाशों को सिम उप गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार लोगों में मायूरेश कुमार उर्फ लक्की, निशान्त कुमार उर्फ विरू तथा मनोज कुमार उर्फ मंजय यादव शामिल है। इन बदमाशों के पास से पुलिस ने भारी मात्रा में फरजी आधार कार्ड वोटर कार्ड बरामद किया जानकारी देते हुए ASP विनेतिवारी ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिल रही थी कि मदूरेश कुमार उर्फ लक्की जो पूर्व में हथ्यारों की तस्क्री करने का काम किया करता था, वो सिंदिकेट बनाकर और फरजी तरीके से वोटर कार्ड और आधार कार्ड बनाकर बदमाशों को घटना में प्रयुक्त करने के लिए सिम उपलब्ध कराता है, जिस सिम का इस्तेमाल कर अपराधी, अपराधिक घटनाओं को अंजाम देते हैं और घटना होने के बाद उस सिम को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे पुलिस जल्द सही बदमाश के करी की लंबे समय से पूसा थाना क्षेत्र में फरजी कागजात बनाकर बदमाशों को लाब पहुंचाने वाला गिरोह सक्रिय था, इस पी ने बताया कि उक्त लोगों द्वारा दो दर्जन से अधिक लोगों को सिम उपलब्ध कराया गया है, जिसके बारे में पुलिस को जानक अधियार के साथ हथ्यारों की सप्लाई भी करते हैं और अन्नी भी फरजी दस्तावेजों का कारे चल रहा है, इसकर में चाक्त मारी की गई है और तीन अपरादियों गरफतार किया गया है, यह तीनों परादी है, मेरेश कुमार और लक्की, निशान तुर्फ बीरू और मन नाम से SIM नरगत कराने का और जो की अपरादियों को घटना कार्यत करने के लिए मोहिया कराया जाता था, इसमें मेरेश कुमार और लक्की जो है पुराने क्रिमिनल है, इनके पास अथियार बढ़ामत हुआ है, इन लोगों के पास से हम लोगों को फरजी वोटर कार्ड, फर इसमें रोल था लक्की का, मेन मेरेश कुमार ओफ लक्की है, यह क्या करता था, अपने साथी वीरू को ले जाता था, किसी भी प्रिंटर वाले के पास, और मन्जय कुमार यादो के सहारे, इसमें से एपिक नम्मार और होलोग्राम निकालता था, अत्पस्चात उसका पर ऐते हैं, यह सम् दिर्गत होती करों, तो प्रताता से फैजिए शम निकलवाई है तो जह बरामत होई है और किसके सा प्राजी को ये SIM दी गई है, वो पता चला किन घटनाओं में इनका उपयोग किया गया है, ये भी पता चला है, किनों को गरफतार कर लिया गया है, किनों को जेल भेजा जा रहा है, साथ ही अब यह हम लोग अभियान चला रहे हैं कि जिल्ले में जितनी भी कराते हैं जो उनकी दुकान पर इस तरह की घटनाएं हो रही है या नहीं हो रही है, तो फर्जी SIM अपराजियों को जो मोया कराई जा रही है, और उसी SIM से अपराज कर रहे हैं, तो सभी दुकानों पर एक साथ आपमारी भी होगी और उनका सत्यापन भी होगा, कि आखिर य झाल झाल झाल